R I N C R T के हॉस्टल्स कैसे होते हैं। इससे पहले R I N C R T से रिलेटेड सारी जानकारी को एक्सेस करने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट को एक्सेस कीजिए N C R T R I B Ed 2024, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स साथ ही मैं कमेंट में भी पिन कर दिया। यहाँ पे आपको आर आई के पांचों इंस्टीट्यूशन से लेके आर आई का सिलेबस क्या है, R I B Ed entrance examination के पेपर स्ट्रक्चर क्या है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। आज हम चर्चा करेंगे कि B.Ed के जो स्टूडेंट्स होते हैं, B.Ed परसुइंग कैंडिडेट्स होते हैं, जो कि R I C common entrance examination clear करके R I N C R T के इंस्टीट्यूशन में वो डिग्री परस्यू करते हैं, तो क्या उन्हें हॉस्टल्स प्रोवाइड की जाती है, क्या R I N C R T के पास हॉस्टल्स है, इसके रिगार्डिंग आज हम चर्चा करेंगे। फॉर फर्दर डिटेल्स आप हमारे ऑफिशियल website W W dot Delhi bytes dot in या फिर प्ले स्टोर से हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे जो आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हो, ये मैंने आपको आर आई अजमेर का दिखाया है। इसी तरीके से R I Bhopal, R I Bhubaneswar, NEERI Shillong, सभी के पास खुद के हॉस्टल्स अवेलेबल है। इवन यहाँ पे अगर थोड़ा सा मैं बाइफर्केट भी करूँ, यहाँ पे बॉयज़ हॉस्टल अलग है, बॉयज़ हॉस्टल का आप देख सकते हो, तिलक हॉस्टल दूसरा यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसके बाद गर्ल्स हॉस्टल ही सिर्फ है, लक्ष्मीबाई हॉस्टल, फिर दूसरा राणा प्रताप हॉस्टल, फिर तीसरा Shivaji hostel, even fourth Saraswati hostel. ये चार हॉस्टल्स गर्ल्स को डेडिकेटेड है और बॉयज़ के जो हॉस्टल है वो तिलक हॉस्टल है। आप ना फोटो से भी पर्टिकुलरली पता लगा सकते हो कि कैंपस वगैरह बहुत ही बढ़िया है। सिक्योरिटी यहाँ पे आप देख सकते हो, लोहे का गेट लगा हुआ है, यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड के लिए बनी हुई है जगह। फिर अगर हम गर्ल्स हॉस्टल की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा हाई सिक्योरिटी के साथ चीज़ों को रखा गया है। I am extremely sorry, यहाँ पे बॉयज़ हॉस्टल दूसरी भी है जिसे रंजीत हॉस्टल, अ, यहाँ पे मेंशन है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि सिक्योरिटी वगैरह काफ़ी अच्छी है। अगर हम गर्ल्स हॉस्टल की बात करें तो लक्ष्मीबाई हॉस्टल हो, यहाँ पे आप देख सकते हो बाउंड्रीज़ काफ़ी बड़ी बड़ी है, आसपास ग्रीनरी है, लाइटिंग्स की व्यवस्था की गई है। चाहे राणा प्रताप हॉस्टल हो, यहाँ पे भी आप देख सकते हो बाउंड्रीज़ बड़ी है, लाइ-, लाइटिंग्स है, ग्रीनरी है। कुल मिला के जो हॉस्टल की व्यवस्था है ना R I N C R T की काफ़ी अच्छी है। और ये ना थोड़ा बट ऑब्वियस भी है क्योंकि regional institute of education और कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट ऑफ NCERT, यानी जितने भी आर आईज़ हैं ना सभी को NCERT खुद मॉनिटर करता है, चाहे उनके हॉस्टल्स हो, चाहे उनका फीस स्ट्रक्चर हो, सारी चीज़ें ना NCERT खुद मॉनिटर करता है, NCERT खुद सारी चीज़ों को काफ़ी क्लोजली चेक भी करता है। अब देखो बात हो जाती है कि अगर हमें प्रिपरेशन करना है B.Ed entrance examination sixteen of June को है आरआई का, तो उसके लिए आपको करना क्या है कि या फिर तो आप हमारे ऑफिशियल website पे विजिट कीजिए या हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए। दोनों ही जगह RIE B.Ed के लिए आपको कंप्लीट कोर्स अवेलेबल हो जाएंगे, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप दो हज़ार रुपये में ही आप वहाँ से कोर्स अपना एक्सेस कर सकते हो। अगर एप्लीकेशन की बात करूँ तो आपको कोड वहीं पे दिख जाएगा। वेबसाइट की कोड मैं नीचे कमेंट बॉक्स साथ ही मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी, Delhi Bytes सीटेट। देखो, जैसे ही अगर मैं कोर्स के रिगार्डिंग चर्चा करूँ, कंप्लीट कोर्स आप सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार रुपये में एक्सेस कर सकते हो, जहाँ पे syllabus coverage, subject wise recorded lectures आपको मिलेंगे, मॉक टेस्ट और लेक्चर सेम प्राइस पे आपको दिया गया। और सबसे खूबसूरत बात है ना, इस पूरे कोर्स के डिज़ाइनिंग हमारे क्वालिफाइड फैकल्टीज़ ने कर रखा है। आगे अगर हम बढ़े तो for quick and regular updates आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, Teacher Education Resource, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स साथ ही मैं कमेंट में भी पिन कर दिया है। हमारे सारे सोशल मीडिया के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। Do subscribe Delhi Bytes. Thank you so much.